नमस्कार आज हम बात करेंगे हमारे को कौन से जोन में किस तरीके की पेंटिंग क्यू लगाने चाहिए हम बात बात में वीडियो में ये तो आ जाता है कि आप ये पेंटिंग यहां लगाई है लिकिन आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि हम वो पेंटिंग इस जोन में रे चाहिए लेकिन आज इस वीडियो में ये डिसकस करूंगे कि कौन से जोन में कैसे पेंटिंग आप ले सकते हैं जब आप अपनी खुरेदारी करने जाएं तो आपको बहुत असानी होनी चाहिए और जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि मैं आप लोगों की महावास्तो कुंसल्टेन पांच साल से भी जादा हूँ बहुत चीजों में क्लार्टी देते हुए आज इस बारे में क्लार्टी देने आई हूँ अब हम बात करते हैं zones की जैसे कि आप लोगों को मालूम है not से लेकि इस तक हमारा जलता तव होता है यहाँ पे हम water related पानी के related हम अपनी pictures लगा सकते हैं जैसे कि water fountain यहाँ फिर अगर हम बात करते हैं कहीं पे जढ़ना हो पानी कहीं से गिर रहा हो यहाँ फिर कोई एक बड़ा समुद्र यहाँ पे इस तरह के की painting आ सकती है और यहाँ पे हम greenery की painting भी हर टाइम करते हैं जो आपको नौट जोन में होता है और यह वाला जो जोन है इसको हमेशा light रखते हैं light का मतलब क्यों क्योंकि यह एक इशान को नौर्थीस्ट में होता है और जो इशान कोन है तो इसलिए यहाँ पे आप water related paintings रखेंगे और क्या नहीं रखेंगे आप यहाँ पे कुछ पहाड या फिर yellow color की painting कुछ आग के related कुछ आपके weapons के related या red color की paintings यहाँ पे नहीं आएगी अगली में बात करते हूं east direction की यहाँ पे उपता हुआ सूरज की picture आप लगा सकते हैं और यह जो हमारा zone होता है यह हमारा अगनी तत्तफ का होता है और जो south east का zone होता है वो astrology के हिसाब से हम उसको ladies से represent करते हैं तो यहाँ पे आप हस्ती हुई ladies के pictures लगा सकते हैं बहुत सारे लोग अपने घर में ladies के pictures portrait रखते हैं यह वाला zone बहुत अच्छा है जो south का zone है यहाँ प इसका जो हमारा frame होगा वो कौन सा होगा यहाँ पे आप अपना frame green color या brown color का रख सकते हैं और आप यहाँ पे yellow भी रख सकते हैं अब हम अगली बात करते हैं south west zone की यह वाला जो हमारा zone होता है यह प्रित्वी तत्तव से relate होता है यहाँ पे हम भारी समान रख सकते हैं अब अ लगा सकते हैं और यहाँ पे अपने husband wife की पिचर तो लगा ही सकते हैं अगली मैं बात करती हूं हमारे north west zone की जो यह वाला zone होता है यह हमारा वायू तत्तव से correlate होता है और यह जो जोन है यह गती प्रदान करता है यह फ्लो देता है तो इसलिए यहाँ पे उड़ती हुए चड़िया एरोप्लेंस यहाँ फूल पतियां एक डारेक्शन में और रही हो यहाँ पे आप वैसे पिचर लगा सकते हैं और बहुत important यहाँ पे जो भी आपको जिस चीज से support चाहिए है मान लीजिए एक builder को किसी अपने बड़े-बड़े client से support चाहिए है तो वो अपने उन लोगों की पिचर लगा सकता है अगर किसी builder को अपने किसी बड़े brand से support चाहिए तो उस brand के पिचर नौथ-वेस में लगा सकते हैं तो नौथ-वेस का जो zone होत यह बहुत support करने वाला भी zone होता है और अगर आपको किसी से भी life में support चाहिए है जैसे कि अगर आप चाहते हैं आपको आपके बच्चों से support चाहिए है तो एक family picture आप अपने बच्चों के साथ यहाँ जरूर लगाएगा क्योंकि यह एक support देने का zone है तो इस तरीके से हम decide क करते हैं कि हमारे को कौन से zone में किस तरीके की picture लगानी चाहिए और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो शेर और लाइक करना मत भूलेगा क्योंकि जैसे आप लोगों को समझ में आ रहा है वैसे और लोगों को भी समझ में आना चाहिए थांक यू सो मज